हेलो फ्रेंज दिलवाली रसोई मेंचा आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं वाइट सौउस पास्ता जिसके लिए मैंने पैन में पानी बॉयल कर लिया है उसमें डाल दिया है थोड़ा सा नमक और ओल और उसमें डाल दिया है पास्ता पास्ता को ओवर कुक नहीं करेंगे जिस तरह से मैंने आपको दिखाया उस तरह से चेक कर लेंगे इंसर्ट हो जानी चाहिए पर पास्ता तूटना नहीं चाहिए अब ले लेंगे एक पैन उसमें डालेंगे और डालेंगे प्यास ग्रीन और रेड कैपसिकम उनको सौटे कर अब डालेंगे बॉइल पास्ता उसको भी सौटे कर लेंगे डालेंगे थोड़ा सा नमक तोड़ी दे सौटे करेंगे फिले लेंगे एक दूसरा पैन में डालेंगे लगबग 1 तेबल स्पून बटर मैने घर का बटर लिया आप येलो बटर भी ले सकते हैं और डालेंगे एक टेबल स्पून मैदा उन दोनों को अच्छे से रोस्ट करेंगे जिब मैदा और बटर मिल्क एक जगे खटा होने लगेंगे तब थोड़ा थोड़ा करके दूद डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे इस पैटला से लगबग एक से देर ग्लास दूद लग जाएगा इस स्टेज पे आप नमक तेज़ कर सकते हैं अगर कम लगे तो आप बढ़ा भी सकते हैं एक विसकर की मदद से चेक कर लेंगे कि एक भी लंप नहीं रहना चाहिए अगर आप चाहें तो इस ट्रेनर में डालके भी लंप फ्री बना सकते हैं अब डाल देंगे थोड़ा सा थीज मैंने डाइस वाला लिया है। आप गी मौजरेला भी डाल सकते हैं या शेडल चीज भी डाल सकते हैं तो अब हमारी वायट साॉस तैयार हो चुकी है अब हम इससे झीरे झीरे करके अपने दूसरे वाले पैन में जिसमें पास्ता सॉटे किया था ना उसमें धीरे धी करके डाल देंगे जितना भी लीक्विड आपको चाहिए उस हिसाब से आप अपनी चोर्श से वाइट सॉस मिला देंगे और अब डालेंगे एक सीक्रेट इंग्रेडियंट यह है मस्टर्ड पाउडर इली सर्सों होती है उसको थोड़ा सा पीस लेंगे और वो इसमें मिला देंगे और डाल देंगे काले मिर्च औरिगेनो और चिली फ्रेक्स तो तैयार है वाइट सॉस पास्ता अब इसको सर्फ किसके साथ करेंगे मैंने तो लीव गार्लिक प्रेड उसके मैंने काटे पीसे और उसको वाइट बटर से सेक लिया तो आप मुझे कमेंट करके बताईए कि आपको वाइट सॉस पास्ता किस चीज के साथ खाना पसंद है अगर आपको वैसे ही खाना पसंद है तो भी आप मुझे बताईए अदरवाइस आप किस चीज के साथ खाते हैं एंजय कीजे थैंक यूर वाच्छिंग